Budget आने के साथ ही एक चर्चा स्टार्ट हो जाती है कि अब आपको Tax कितना देना पड़ेगा, आखिर पहले आप क्या Tax देते थे और अब म्यूचुअल फंड में आपको क्या Tax देना पड़ेगा। सो डिटेल में हम लोग इसको समझते हैं, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। नमस्कार, मैं हूं Viplav Majumdar, मैं हूं founder of Planyourworld training academy private limited. ये प्लेटफॉर्म सिर्फ इसलिए बना है ताकि आप अपने सही डिसीजन ले सकें, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद बन सकें और इसकी शुरुआत आप कर सकते हैं MONEY IQ CLASS के साथ, मेरे साथ, from Tuesday to Thursday at 7:30 PM। छः घंटों में आप अपनी पूरी लाइफ में फाइनेंस के बारे में जो बात नहीं जानते वो सारी चीज़ें आप सीखेंगे मेरे साथ। पुराने पार्टिसिपेंट्स का ये कहना है कि ये नॉलेज ऐसी है जो पूरी ज़िंदगी बिताने के बाद भी नहीं पता थी। इन इन्फॉर्मेशंस के बारे में उनको पता होना चाहिए था जब वो 25 साल के थे। So don't miss it. Just at 299 you can develop your money IQ. Links description में है या फिर वेबसाइट Planyourworld.com से आप इसको ले सकते हैं। recorded वर्जन के भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। And don't forget to participate in Money IQ contest. This contest will be available up to December 2024. So आप हर महीने हमारे साथ कुछ ना कुछ जीत सकते हैं by just checking your own knowledge. So Money IQ contest का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कैपिटल गेन्स Tax की अगर बात करूं, म्यूचुअल फंड के अंदर कैपिटल गेन्स लगते हैं, सभी को पता है कि आपका एक हेड होता है कैपिटल गेन्स से, जो आपको इनकम Tax में आपको कैपिटल गेन के हेड में इनकम आ सकती है हर साल। सो कैपिटल गेन्स की अगर इनकम की बात करूं तो इसमें पर्टिकुलरली अगर म्यूचुअल फंड की बात करूं तो इसमें कुछ चेंज हुआ है। सो, आपके लिए इस चेंज का क्या मतलब होगा इसको डिटेल में समझते हैं हम लोग। सो, इसमें तीन तरीके की चीज़ें हमारे साथ में हुई हैं। So first is short term capital gain. अगर आप म्यूचुअल फंड की इक्विटी फंड्स की बात करें तो इक्विटी फंड अगर आपने 12 महीने से कम के लिए रखा है और 12 लेस देन 12 मंथ्स के लिए अगर है और इस पीरियड में आपने निकाल लिया है इसको, या आप इसको स्विच करते हैं, तो दोनों ही कंडीशन में आपके लिए Tax एप्लीकेबल हो जाता है अगर गेन है तो। अब गेन है तो इसके ऊपर पहले क्या देना था, पहले आपको देना पड़ता था एट द रेट ऑफ 15%, ये हो गया पुराना। So this is old system. आज की डेट में अगर बात करें तो यहां पे आपको देना पड़ेगा 20% का Tax. सो अगर आप 12 महीने से कम के लिए इन्वेस्टमेंट को होल्ड करते हैं तो आप 20% का Tax पे करेंगे। दूसरी कंडीशन क्या है, long term capital gain. So long term capital gain में क्या था सिस्टम कि अगर आपने 12 महीने से ऊपर का पैसा रखा है, आपने 12 महीने के बाद, मे बी 24 महीने के बाद, मे बी और ज़्यादा समय के बाद आपने पैसा निकाला है, तो 12 महीने के ऊपर का अगर कंडीशन मैच हो जाती है तो इस कंडीशन में जो भी गेन अमाउंट आया, आप अब तक जो पे करते थे दैट वाज 10%, इसको नए बजट में गवर्नमेंट ने चेंज किया है और इसको अब कर दिया गया है साढ़े बारह परसेंट। सो ये आपका चेंज है। आप अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट आज की डेट में कर रहे हैं तो मान के चलिए दस की जगह अब साढ़े बारह परसेंट का आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। प्लस इसके अलावा एक जो सबसे अच्छी खुशखबरी है आपके लिए, क्योंकि इसका आपके जीवन में कितना इम्पैक्ट पड़ेगा मुझे नहीं पता, बट आपके लिए खुशखबरी अपनी जगह पे है, वो खुशखबरी ये है। थर्ड अनाउंसमेंट जो हुआ आपसे related, tax free capital gain, long term capital gain आपको मिलता है। ये आपका एक लाख रुपए का पर PAN, one lakh rupees पर पैन कार्ड आपको मिलता है। सो, घर में जितने भी लोग हैं जिनके नाम से पैन नंबर है, उनके इन्वेस्टमेंट आपने किए हैं, तो उन सभी पे आपको एक लाख रुपए का पर ईयर एक लाख का गेन आप बुक कर सकते थे। अब इस लिमिट को बढ़ा के गवर्नमेंट ने कर दिया है 1.25 लैक्स। सो अगर आप मिडिल क्लास के हैं, आपके इन्वेस्टमेंट Mutual Funds में है, so you can plan accordingly. So सवा लाख रुपए का आपके पास में गेन है। सो, आप जब इन्वेस्ट करते हैं तो इसके अंदर आपका टैक्सेशन का बहुत बड़ा एक रोल है। ऐसा मानना कि सिर्फ इन्वेस्टमेंट से रिटर्न आ जाएगा, आपको पोस्ट टैक्स रिटर्न्स को हमेशा देखना पड़ता है। सो, बहुत सारी चीज़ें बदली हैं इस बजट के बाद और आपको अपने अपने एडवाइज़र से ज़रूर पूछना चाहिए अगर वो बता पाएँ। अगर आपके जीवन में एडवाइज़र है तो निन्यानवे परसेंट चांस ये है कि आपके जीवन में एडवाइज़र नहीं है, आपके जीवन में सिर्फ एजेंट या बैंक है। सो, आपको अपनी पढ़ाई खुद करनी चाहिए और आपको अगर डिटेल में समझना हो इन्वेस्टमेंट के बेसिक्स क्या हैं, MONEY IQ, मनी मैनेजमेंट की स्किल्स कैसे डेवलप करनी है, तो join me in my live money IQ class from Tuesday to Thursday at seven thirty P M at just rupees two hundred and ninety nine rupees. और अगर आपके पास समय की कमी हो तो आप ले सकते हैं इसी का रिकॉर्डेड वर्जन, साथ में मिलेगी मेरी E-book और मिलेगा आपको Live Session का इनवाइट भी। ये तीनों चीज़ें आपको मिलती हैं फोर हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। Links are in the description. And money IQ contest में ज़रूर पार्टिसिपेट करें, दूसरों के साथ शेयर भी करें। फर्स्ट MONEY IQ कॉन्टेस्ट का रिजल्ट 28 तारीख को शाम को 4 बजे संडे को आपको लाइव मैं बताऊंगा अपने प्रोग्राम में।